ये पंचमुखी हनुमान जी कब बने थे, वो घटना भी मैं आपको बताऊं। भगवान ram विभीषण के चेतावनी के बाद भी लीला कर देते हैं, अहिरावण लेकर चुरा कर लेकर गया। तो विभीषण ने हनुमान जी को बताया कि महाराज, हमारा दो भाई अहिरावण महिरावण, ये दोनों पातालपुरी में रहते हैं और वही दोनों ram लक्ष्मण को उठाकर ले गए हैं। महाराज, उनसे बचाना बड़ा दुस्तर कार्य है। हनुमान जी ने कहा कि जब संजीवनी लेकर आया, इसमें नहीं डरा तो ये तो छोटा सा कार्य है। हनुमान जी गए, तमाम असुरों को मारते हुए प्रवेश करते हैं। तब देवी जी को जाकर देवी माँ के सामने बलि चढ़ाना चाहता है अहिरावण भगवान ram लक्ष्मण को। तो हनुमान जी ने माँ को प्रणाम करके पूछा कि माँ, क्या आप सच में प्रभु की बलि चाहती हैं? माँ ने कहा, मैं तो इस अहिरावण की बलि चाहती हूँ। तो हनुमान जी ने कहा, तो माँ मुझे बताओ कैसे संभव है? तो माँ ने स्वयं हनुमान जी को कहा कि एक साथ यहां पांच दिशाओं में अहिरावण ने पांच दीपक जला रखे हैं और शर्त यह है कि एक साथ यदि वो पांचों दीपक बुझ जाएं तभी अहिरावण मारा जा सकता है। अब हनुमान जी के लिए कौन सा कौन सो काज कठिन जग माही, जो नहीं हो तात तुम पाही। ऐसा कौन सा कार्य है जो हमारे हनुमान दादा से नहीं होता? हनुमान जी ने उसी वक्त पंचमुखी रूप, रूप बनाया। बोलिए पंचमुखी हनुमान जी महाराज की। पांच मुख से हनुमान जी प्रकट हुए और पांचों मुखों से फूंक लगाई, पांचों दीपक बुझ गए। तब से श्री हनुमान जी महाराज पंचमुखी हुए। और बाद में उन अहिरावण की बलि चढ़ाने के बाद इतने सारे प्रसाद थे ना, हनुमान जी ने सोचा कि वहां युद्ध मैदान में इतना भोजन तो मिलने वाला है नहीं, हाँ यहां ही जितना हो खा लो। और सोचा एक मुख रहेगा तो इतनी जल्दी खा नहीं पाऊंगा। तब हनुमान जी ने पांचों मुखों में भोग लगाना शुरू किया। तब से हनुमान जी पंचमुखी हुए।